Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं विटामिन ए के बारे में। पूरी जानकारी देंगे आपको कि विटामिन ए क्या होता है, विटामिन ए की कमी से हमारी बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं और विटामिन ए की कमी से बचने के लिए आपको कौन-कौन से फूड्स और fruits कंज्यूम करने चाहिए। तो वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, विटामिन ए, जिसको कि retinol और retinoic acid के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, विटामिन ए हमारी vision, हमारी बॉडी की growth, हमारी बॉडी के immunity को बढ़ाने के लिए और साथ ही हमारी बॉडी के अंदर reproduction और cell division में भी मदद करता है। दोस्तों, विटामिन ए को retinol के भी नाम से जाना जाता है क्योंकि यह हमारे आई के अंदर पिगमेंटेशन का काम करता है, यानी कि रेटिना के अंदर जो पिगमेंट होते हैं उसकी growth के लिए विटामिन ए जिम्मेदार होता है। यानी कि इसका सीधा रिलेशन हमारी आईसाइट से है। आपके आंखों की रोशनी की शक्ति डिपेंड करती है विटामिन ए पर। अगर आपकी बॉडी में विटामिन ए अच्छा है तो आपकी आईसाइट ज़्यादा अच्छी और इम्प्रूव्ड होगी। दोस्तों, साथ ही विटामिन ए हमारे टीथ के लिए यानी हमारे दांतों की growth के लिए भी ज़रूरी होता है। विटामिन ए हमारे दांतों को मजबूती प्रोवाइड करता है, यानी कि हमारे दांतों को हेल्दी रखता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि विटामिन ए हमें कौन-कौन से फूड में देखने को मिलता है। विटामिन ए हमें देखने को मिलता है eggs के अंदर, fish के अंदर, liver के अंदर और dairy products के अंदर। अब बात करते हैं कौन-कौन से fruits हैं जिसमें आपको विटामिन ए देखने को मिलेगा। स्पिनच यानी कि पालक के अंदर, कैरेट के अंदर आपको विटामिन ए देखने को मिलता है। साथ ही मैंगो के अंदर भी आपको विटामिन ए देखने को मिलता है और बहुत सारे fruits होते हैं जिसके अंदर विटामिन ए आपको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि विटामिन ए की कमी होती क्यों है। दोस्तों, अगर आपके शरीर में फैट का मेलऑब्जॉर्प्शन हो रहा है या आपको कोई liver डिसऑर्डर है तो उसकी वजह से विटामिन ए की कमी आपको देखने को मिलती है। विटामिन ए आपकी बॉडी में डेफिशिएंट मिलता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताया विटामिन ए के बारे में। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.